कुम्ब राशी 20 अक्टूबर की दिन कहीं से उड़ता तीर आकर लगेगा आपकी रूह कांप उठेगी सुनकर तो चलिए आज की सुड़ों में हम बात करते हैं 20 अक्टूबर के कुम्ब राशीपल के बारे में बहुत सारी इंपोर्डन बाते हैं कुछ सामने रशीपल, करियर रशीपल, लव रशीपल, स्वास्त रशीपल, आर्तिक रशीपल, सभी बाते और आखिर में सबसे ज़्यादा ध्यान में रखने वाले बाते भी आपको इस वीडियो के माद्ययम से बताने वाले हैं आज के लिए आज का दिन कैसा रहेगा पूरी विस्तार से बताने वाले हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें शुरू से लेकर अंतर तो जरू देखें और हमारी चैनल ट्रेंडिंग राशिपल को सब्सक्राइब जरू करें साथी बोले नजी का अशिरुआ चाते हैं तो कमेंट में प्यार से जय बोले नजी लिखना ना भूले तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं आप के लिए इंपोर्टन बाते कैसे रहेगी उसके बारे में दोस्तों सिहत पर गवड़ करने की जरूरत है क्योंकि आप अपने सिहत को लेकर बहुती आलसी हो चुके हैं सुब उड़कर व्यायम करना योगा करना आपने छोड़ दिया हैं तो ऐसा बिल्कُल भी ना करें सेहत अगर अच्छा देखना चाहते हैं तो सुबह उड़कर व्यायम और योगाद जरूर करें आर्तिक पक्ष के मजबुत होने की पूरी संभवना बढ़ रही है अगर आपने किसी शक्स को पैसा उदार दिया था तो आपको वो पैसा वापस मिलने की उमीद है आज की दिन बिना खुच कहस किये भी आप आसाने से लोगों का ध्यान अपने और अकर्शक करने में कामियाब रहेंगे आज अपनी प्रिय से दूर होने का दुख आपको टीस देता रहेगा लेकिन आपने इंपर्णन काम के उज़े से अपनी साती से दूर हो चुके हैं तो इतना टेंशन लेने की जरूत नहीं है यहाँ उन उम्दा दिनों में से एक हैं जब कारेक्शेतर में आप अच्छा महसुस करेंगे आपके सहकर में आपके काम की तारिफ करेंगे और आपका बॉस भी आपके काम से खुश होगा कारोबारी भी कारोबार में मुनाफ़ा कमा सकते हैं जिन्दगी में चल रही आपा धापी के बीच आपको अपनी लिए पर्यापत समय मिलेगा और आप अपने पसंदिता कामों को कर पाने में कामयाब हो पाएंगे दोस्तों लंबे समय से कामकात का दबाव आपकी ववाहिक जीवन के लिए कढ़िनाया खड़ा कर रहा है लेकिन सारे शिकायते अब दूर होंगे लेकिन इस बात को ध्यान रखेगा कामकात का दबाव से जो भी दबाव रहता है उसकी दबाव से परेशान होकर अपने सातीदार से चिड़चिड़ा ना करे उसे ऐसे एकदम घुसे में बातें ना करे क्योंकि क्या होता है कि कामकात के दबाव में हम परेशान इतना रहते हैं कि हमें क्या बोलना है, कुछ बोलना है, क्या कुछ भी नहीं समझता तो इसलिए कामकात के दबाउं में आकर अपने सातीदार को उलट सुलट बाते ना करे आपका आर्थिक पक्षय आज मजबूत रहेगा भगवान के प्रती विश्वास बढ़ेगा वैचारी मतबेद दूर होने के साती आज किसी को अपने मन की बात बताने का आपको मौका भी मिलेगा कारोबार में नई सवदे लापरद रहेंगे रुके कार्य पूरे होने में अभी समय लग सकता है विचारों का तालमेल बनाय रखना बेहत जरूरी है रिस्तों की अच्छाई तभी उबर कराईगी सनीह जनों से भैट उपहार मिल सकते हैं राजनेतिक शेतर से जुड़े लोगों की समाज में और अच्छी छबी बनीगी दोस्तों अब बात करते हैं कि कहीं से उड़ता तीर आपको किस तर से लगेगा और आपकी उर्मवक्ती तर से काम पूटेगे उसके बारे में दोस्तों कहीं से उड़ता तीर लगेगा यानि कि आप पिछले कुछी दिनों में कुछ ऐसी गलती कर चुके हैं या गलती किसी बेक्षेतर से जुड़ी हुई है गलती यानि कि वो गलती छोटी सी थी इसलिए आप तब उसे नजर अंदाज किये थे लेकिन वही गलती अब आकर उबर कर आकर सामने आएगी जब आपके सामने आएगी तो आपकी रूह काम पूटेगे क्योंकि उस चोटी गलती की वज़े से आज आपको बड़ा नुबसान जलना पड़ सकता है दोस्तो एक बात को ध्यान रखेगा गलती चोटी हो या फिर मोटी हो गलती तो गलती ही होती है यही चोटी गलतीयां आगे जाकर बड़े हो सकते हैं इसलिए किसी भी छोटी छोटी गलतियों को नजर अंदाज ना करें हर एक छोटी गलती को आप उसको अन्य की सुलजा कर ही आगे बढ़ेगा वरना अब आपको उस छोटी गलती का शिकार होना पड़ा है और नोकसान भी आपको ज़लना जरूर पड़ेगा तो चले अब बात करते हैं कि आपके करियर राशिकल कैसा रहेगा उसके बारे में आज आप आफिस में उन लोगों से साउधान रहे जो कि आपकी मेहनत का प्रतीफ़ लेने की कोशिश कर रहे हैं अपने काम पर नजर रखें और इस बात का एकिन कर ले कि आपका सूपरवाइजर ये जानता है कि अपने काम को पूरा करने के लिए आप कितना मेहनत कर रहे हैं अपनी मेहनत को यूँ ही बेकार ना जाने दिन दोस्तों आप बात करते हैं कि आपके लिए लव राशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में आप अपने प्यार बरी जिन्दगी के प्रती उदा सिंता का अन्भो करेंगे कुछ हैं जो आपके रिस्तों में दूरिया बढ़ा रहे हैं जिसके कारण आप तनाव में हैं आप हिम्मत रखें और अपने साती के साथ इस बारे में विश्तार सही विचार करें आप पाएंगे कि चोटी मुटी परिशानिया सोते ही दूर हो जाएगी दोस्तों अब बात करते हैं आपका आर्ती ग्राशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में जमीन जायदाद में बड़ा लाब आपके भाग्य पत्री में दुरुष्टी गोचर हो रहा है तो आगे बढ़ियें और पूंजी लगाएं अगर आप कोई सवधा तय होने के इंतजार में हैं तो आपके यह सही समय है इस समय आपकी सितारे बुलंदियों पर हैं और आपको शीग रही निच्चित रुप से कोई बड़ा लाब होने की संबवना है दोस्तो स्वास्त राशिपल की बात करते हैं दिन की शुरुआत के साथ आप कुछ अच्छा महसूस नहीं करेंगे अगर आप अपने स्वास्त को लेकर जादा परिशान हैं तो डॉक्टर को अवश्य दिखाएं अन्यता आप अपनी दिमाग को आराम दें क्यूंकि आप कुल मिला कर स्वास्त हैं आप अपनी परिशानी एक तरफ रख दें और आराम से सुचें दोस्तों आखिर में बात करते ही कि आपको कौनसे बातों का ध्यान रखना है उसके बारे में आपको लंबे समय से महसूस हो रही ठकान और तनाव से आराम मिलेगा इन परिशानियों से स्ताई निजात पाने के लिए जीवन शेली में बदला वराने का सही समय है आकस्मित मुनाफे या सट्टे बाजी के जरिये आर्तिक हालात सुद्रूड होंगे कुछ दिनों से आपका व्यक्तिकत जिवन ही आपके ध्यान का केंदर रहा है लेकिन आज आप सामजी कारियों पर ज्यादा ध्यान देंगे और दरौत मंदों की मदद करने की कोशिश करेंगे बेवज़ का शेक रिस्तों को खराब करने का काम करता है आपको भी अपनी प्रेमी पर शेक नहीं करना चाहिए यदि किसी बात को लेकर आपके मर में उनके प्रती संश हैं तो उनके साथ बैट कर हल निकालने की कोशिश करें नए साजिदारी आज की दिन फलदाए रहीगी महत्वपुर्णों लोगों के साथ बाचित करते वक्त अपने शब्दों को गर से सुने उबाव होती शादी शुदा जिन्दगी के लिए कुछ रोमांच डुणने की जरूरत है तो दोस्तों कुछ इस तरह से आज का आपका कुम्ब राशिफल रहने वाला है वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करेगा दोस्तों के संग शेयर करेगा और हमारे चैनल ट्रेंडिंग राशिफल को सब्सक्राइब जरू करेगा तो चले दोस्तों आज की सुड़ो में बस इतना ही मिलते एक नए वीडियो किसा धन्यवाद